अस्सलामुअलैकुम, आज हम हांडी चिकन बनाने जा रहे हैं। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, रेस्टोरेंट स्टाइल ढाबा में मिलती है ये। तो यहाँ पर हमने हाफ़ के जी चिकन ले लिया है और यहाँ पर कुछ लहसुन की कलियाँ ले ली हैं दस बारह, एक इंच अदरक ले लिया है, चार पाँच हरी मिर्चें और तीन छोटे प्याज लिए मीडियम साइज़ के। इनको दरदरा सा हम पीस लेंगे मिक्सी में या आप चॉपर में चॉप भी कर सकते हैं। तो ये चिकन अच्छे से धो के साफ़ करके रखा हुआ है। तो अब इसको हम एक बर्तन में ले लेंगे और ये जो मसाले आपको दिखाए थे, अदरक, लहसुन, प्याज और हरी मिर्चें, इसका हमने ये पेस्ट बना लिया है दरदरा सा। ये सारा इसी में चला जाएगा, इसको डाल देंगे। कसूरी मेथी एक टीस्पून, सौंफ एक टीस्पून और हाफ़ टी स्पून ज़ीरा लिया है हमने साबित, ये डाल दिया। और ये एक बड़ा लहसुन इसके कलियाँ छील के डाल दी हैं। और ये दो बड़े चम्मच दही है, दो टेबल स्पून दही ले लिया है हमने। दो टेबल स्पून यहाँ पर हमने धनिया पाउडर का यूज़ किया है, एक टीस्पून हल्दी ली है और लाल मिर्च है ये भी एक टीस्पून ली है हमने। और एक टीस्पून इसमें नमक डालेंगे। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके मैरिनेट होने के लिए एक घंटे के लिए रख दें या आधे घंटे के लिए तो ज़रूर ही रखें इसको। अगर एक घंटा दो घंटा रख देते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये मैरिनेट हो जाएगा अच्छे से। और इसके बाद जब मैरिनेशन हो जाएगा तब हम इसके आगे का प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पर हमने दस बारह काली मिर्च के दाने लिए हैं, एक बड़ी इलायची, दो तेज़ पत्ते, एक दालचीनी का टुकड़ा, थोड़े से जावित्री है और ये तीन हरी इलायची है, पाँच छः लौंगे लिए हैं यहाँ पर हमने। साबित गरम मसाले हैं ये। और ये हमारा चिकन मैरिनेट हो चुका है। एक घंटा रखा था इसको हमने। तो अब इसके बाद हम इसको पकाने जा रहे हैं। तो यहाँ पर हमने 200 सौ एम एल या 150 एम एल सरसों का तेल ले लें और उसमें ये साबित मसाले डाल दें। और फिर इसके बाद ये जो हमने मैरिनेशन करके रखा है चिकन, इसको डाल देंगे इसमें। जो होल स्पाइसेस हैं, अगर आप चाहें तो इसी में मिक्स करके तब ऑयल में डालें, क्योंकि थोड़ा सा चटकने लगते हैं होल स्पाइसेस। तो अब इन सब चीज़ों को अच्छे से भूनेंगे हम, बिल्कुल ऑयल रिलीज़ हो जाना चाहिए। तो थोड़ा सा ढकने के बाद फिर इसको अच्छे से भुने। ये यहाँ पर हमने एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। जब थोड़ा सा तेल गर्म होता है उसमें जब कश्मीरी लाल मिर्च डालते हैं तो बहुत अच्छा सा ये कलर आता है इसमें।
तो अब इसको हम बहुत अच्छे से भूनेंगे, दस पंद्रह मिनट भूनेंगे, थोड़ा सा ढक देंगे, मॉइस्चर आ जाएगा इसमें, हल्का सा पानी छूट जाएगा और फिर उसके बाद फिर से हम इसको भूनेंगे। इसी के साथ साथ ये गलता भी जाएगा, फिफ्टी परसेंट तक इसी में ये कुक हो जाएगा। जो थोड़ी कसर रह जाएगी तो उसको हम दम दे देंगे। तो ये देखिए कितना सा ऑयल इस पर रिलीज़ होने लगा है। तो बस इसी तरीके से ऑयल इसमें जब रिलीज़ हो जाए तो बहुत थोड़ा सा इसमें पानी डाल देना है। ये देखिए कितना अच्छा सा ऑयल इसमें आ गया है और कलर भी बहुत अच्छा आया है। आप चाहें तो कश्मीरी लाल मिर्च का ज़्यादा यूज़ करें तो कलर ज़्यादा सा रेड रेड सा आएगा जैसे ढाबे में होता है। और हरी मिर्ची वगैरह आप अपने टेस्ट के हिसाब से बढ़ा भी सकते हैं या कम भी कर सकते हैं। थोड़ा सा तीखा होता है ये ढाबा वाला चिकन, तो बस थोड़ा सा हमने इसमें पानी डाल दिया है, हाफ कप से भी कम ही पानी डाला है। बस इसको दम देना है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा ग्रेवी तो रखी नहीं जाती है, बस इतनी ग्रेवी रहेगी जितना ये आपको दिख रहा है अभी। तो बस इस पर कुकर का ढक्कन लगा देंगे हम और इसमें जब प्रेशर बन जाएगा सीटी नहीं आने देंगे और इसको हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो जो हांडी में बनाया जाता है, मिट्टी की हांडी में बनाया जाता है, तो उसमें दम दिया जाता है, उसको तंदूर वगैरह में या कोयलों पे पकाया जाता है दम। तो उस तरीके से तो पका नहीं रहे हम, इस तरीके से पका रहे हैं। बहुत आसानी से बन जाता है और टेस्ट बिल्कुल वैसा ही आएगा। अब मिट्टी के बर्तन का टेस्ट अगर आपको लाना है तो फिर आपको हांडी में ही बनाना पड़ेगा। और यहाँ पर थोड़ा सा हमने ये एक मुट्ठी हरा धनिया डाल दिया है। लेकिन ये बहुत ही अच्छा बना था, बहुत ही मज़े का। हमारे वहाँ हांडी चिकन भी आता है मार्केट से, ढाबे से, तो बच्चों ने कहा कि ये बिल्कुल वैसे ही लग रहा है। तो एक बार आप भी वैसे ट्राई इसको कर सकते हैं, बहुत ही मज़े की रेसिपी है। तो अगर आज की हमारी रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो तो एक बार लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिए हमारी रेसिपी को। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह ऐसी ही एक बेहतरीन सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।